हेलो एब्रिवन मैं मिनाक्षी शर्मा हिंदी ऑनलाइन क्लास सिवं कान्वेंट स्कूल में आप सभी का स्वागत करते हूँ आशा करते हूँ कि आप सभी स्वस्त्वा रसन होगो आज मैं आपका परशय आपकी क्लास 6B की हिंदी बुक आराज़ से कराते ही साथ ही साथ इसमें संकलिक इतने ऊचे उठो नामत कभिता का भावर्थ भी समझाओं बच्चों ये है हमारी हिंदी बुक आराज़ आराज़ मेंस इस्ट या देवता इसमें पार्ट एक इतने ऊचे उठो है जो की शरीद्वार का प्रशाद माहिस्वरी जीद्वारा रचित है तो चलिए आज हम और आप इसका विता का भावट समझते हैं इतने उचे उठो की जितना उठा गगन है देखो इस सारी दुनिया को एक द्रश्टी से सिंचित करो धरा समता को भावब ब्रश्टी से जाति वेद की धर्म बेश्की काले गोरे रंग द्रेश्की ज्वालाओं से जलते जगने इतने शीतल बहू की जितना मलय पवन है प्रस्तत पंक्तियों में कभी कहता है कि ही मानव आपको अपने अच्छी सोच से इतना उपर उठना है कि जितना आस्मान उठा हुआ है हमें नए समाच की निर्माण में अपनी सोच को जाति धर्म, रंग द्वेश, आदी जैसे भेदफावों से उपर उठकर सभी को समानता की द्रश्टी से देखना है सिंचित करो धरा समता को भाव ब्रश्टी से जाति भेद की धर्म वेश की, काले गोरे, रंग द्वेश की ज्वालाओं से जलते जग में इतने शीतल बहु की जितना मलर बवन है कभी ने कहा है कि सभी वो समानता की दस्टी से देखना है ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार वर्षा का जल सभी को समान रूप से राप्त होता है उसी प्रकार हमें भी सभी के साथ समान रूप से बेभा करना चाहिए हमें समाज में फैली नफरत की आग को समाप्त कर समाज में मलें परवत से आने वाली हवा की तरह शीतलता और सांती लाने का प्रियत्मे करना चाहिए तो बच्चों आज हमने इस पध्याश का भावर्थ ग्रहें किया अब आप इसके शवदात और भावर्थ अपनी फियर कोपी पर लेखिए और कविता को कंठस्त कीजिए धन्यवाओं